आपका अपना चैनल इंडिया एवन न्यूस जो रखे आपको एवन एक्सेलेंसीज, ब्रिक्स पिजने समधाय के लीडर्स, आप सब को नमस्कार्ट, मुझे खुशी है कि दक्षिन अफरिका की भूमी पर रखते ही हमारे कारकम की शुरुवात, ब्रिक्स बिजनेस फर्म से हो रही है, सबसे पहले मैं राश्पदी रामा फोसा को उनके निमंत्रान और इस बैटक के आयोजन के लिए बहुत-बहुत धन्वाद देता हूँ, ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल को दस्वी वजगान पर बहुत-बहुत बधाई और शुबकामनाई देता हूँ, पिछले दस वर्षों में ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल ने हमारे आर्थिक सहयोग को बढ़ाने में बहुत-महत्वपूर्ण भूमी का निभाई हैं। 2009 में जब ब्रिक्स की पहली समिट आउजित की गई थी, तब विश्व एक बड़े आर्थिक संकर्चे बहार आ रहा था। उस समय ब्रिक्स ब्रैश्विक अर्थववस्ता के लिए एक आशा की किरण के रुप में उबरा था। वर्तमान समय में भी कोवीड महमारी तनावों और विवादों के बीश विश्व आर्थिक चुनोतियों से जूज रहा है। ऐसे समय में ब्रिक्स देशों के एक बर फिर महत्वपूर भूमी का है। फ्रेंट्स वैश्विक अर्थववस्ता में उथल पूथल के बावजूत भारत आज विश्व की फास्टेस ग्रोइंग मेजर एकॉनमी है। जल्द ही भारत फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी बन जाएगा। इस बात में कोई संदे नहीं कि आने वाले वर्षों में भारत विश्व का ग्रोथ एंजिन होगा। यह इसलिए हैं क्योंकि भारत ने आपदा और मुश्किलों के समय को आर्थिक सुधार के अवसर में परिवर्तित किया। पिछले कुछ वर्षों में हमने मिशन मोड में जो रिफार्म्स किये हैं। उनसे भारत में इजब डूइंग बिजनेस में लगातार बढ़ोतरी हुई है। हमने कंप्लाइंस बर्डन को कम किया है। रेट टेप को हटा कर रेट कार्पेट विछा रहे हैं। GST और Insolvency and Bankruptcy Code के लागू होने से Investor Conference बढ़ा है। रक्षा और अंत्रिक्ष जशेक्षेत्र जिन को प्रतिबंदित माना जाता था आज प्रावेट सेक्टर के लिए खोल दिये गए है। हमने Public Service Delivery और Good Governance पर विशेश रुप से ध्यान के इंद्रित किया है। टेक्नलोजी के इस्तमाल से भारत ने Financial Inclusion की और एक बड़ी छलांग लगाई है। इसका सबसे अधिक लाप हमारी ग्राणमेर महिलाओं को मिला है। आज एक क्लिक से भारत में करोडों लोकों को Direct Benefit Transfer किये जाते हैं। अब तक 360 बिलियन डॉलर से भी अधिक ऐसे ट्रांसफर किये जा चुके हैं। इससे सर्विस डिलिवरी में पारजर्स्तिता बढ़ी हैं और प्रस्टाचार और म्रेड़में कम हुए हैं। प्रती गिगाबेट डाटा की कीमत में भारत सबसे क्रिफायती देशों में हैं। आज भारत में स्ट्रीट वेंडर से लेकर बड़े बड़े शॉपिंग मौन सक यूपी आई यान उनाइफाइड पेमेंट इंटरफरेस का इस्तिवाल किया जाता है। आज वीश्टों के सबसे जिक डिजिटल ट्रांजिक्शन वाला देश भारत है। वीएई, फ्रांस, सिंगापूर जैसे देश इस प्लेट्फोंचे के साथ जुड़े है। ब्रिक्श देशों के साथ भी इस पर काम करने के लिए अनेक संभावना है। भारत के इंफ्रासेक्टर में बड़े पैमाने पर हो रहे निवेश से देश का परिद्रश्य बदल रहा है। इस वर्थ के बजेट में हमने इंफ्रासेक्टर के लिए लगभग 120 बिलियन डॉलर का प्रावधान रखा है। इस निवेश के माद्धम से हम भविश के एक नए भारत की मजबुत नीव रख रहे हैं। रेल, रोड, वाटरवे, एरवेज हर खेत्र में तेज गती से बढ़लावा रहा है। आज भारत में 10,000 किलोमेटर प्रतिवर्ष के रप्तार से नए हाइवे बन रहे हैं। पिछले नव वर्ष में एरपोर्ट के संख्या दोगुनी हुई हैं। निवेश और उत्वादन को बढ़ाने के लिए हमने प्रोडक्शन निंक इंसेंटिव स्केम्स लागू की हैं। लॉजिक्सी कोग्स कम होने से भारत का मैनुफेक्टिर सेक्टर कॉम्पिटिटिव हो रहा है। रिनियूबल एनर्जी के खेतरों में भारत वर्ल लीडर में से एक हैं। हम भारत को सोलार एनर्जी, बीन एनर्जी, इलेक्टिव वेहिकल्स, ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन एमोनिया जैसे खेतरों में ग्लोबल मैनिफेक्टिरिंग हब बनाने के लिए सक्रिय रूप से करम उठा रहे हैं। स्वाभाविक हैं कि इस से भारत में रिन्यूबल टेक्नलोजी का एक बड़ा मार्केट बनेगा। आज भारत में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एको सिस्टिम है। भारत में इस समय सो से भी अधिक यूनिकॉम है। आई-टी, टलीकॉम, फिंटेक, एई-आई और सेमिकंट्रक्टर्स जैसे क्षेत्रों में हम मेक इन इंडिया, मेक फॉर्द वर्ल्ड के वीजन को आगे बढ़ा रहे हैं। इन सभी प्रयासों का सामाने जन के जीवन पर प्रत्यक्ष रूप से सकारात्पक प्रफाव पढ़ा है। पिछले नव वर्षों में लोगों के आए में लगभग तीन गना वृद्धी हुई हैं। भारत के आरतिक विकास में महलाओं के शसक्त भागीदारी रही हैं। आइटी से लेकर स्पेस तक, बैंकिंग से लेकर हेल्थ केर तक महलाएं पुरूषों के साथ कंदे से कंदा मिलाकर देश की प्रखति में योगदान दे रही हैं। भारत के लोगों ने 2047 तक एक विक्सित राष्ट बनाने का संकल्प लिया है। Friends, मैं आप सभी को भारत की विकास यात्रा में साविज होने के लिए आमंतरित करता हूँ। COVID महमारी ने हमें resilient और inclusive supply chain के महत्व को सिखाया है। इसके लिए आपसी विश्वास और पारदर्सिता बहुत ही महत्वपून है। हम एक दुसरे की ताकतों को जोड़कर पूरे विश्व, खास तोर पर Global South के कल्यान में महत्वपून योगदान दे सकते हैं। एक्सलेंसी, मैं एक बार फिर ब्रिक्स बिजनेस जगत के लीडर्स को उनके योगदान के लिए बढ़ाई देता हूँ। इस मीटिंग के शांदार आयोजन के लिए मैं मेरे मित्र राश्पति रामा फोसा का भी आफार वेक्त करता हूँ। बहुत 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 देने वाँ। करता हूँ।